हेलो गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए एक स्टोरी लेकर आई हूँ। मैं इस स्टोरी के थ्रू आप लोगों को वर्ड मीनिंग को याद करना सिखाऊंगी, क्योंकि मैंने ये नोटिस किया है कि जब भी मुझे कुछ याद करना होता है तो अगर मैं पढ़ते पढ़ते अपने बैक ऑफ द माइंड में एक विजुअल स्टोरी क्रिएट करती हूँ, जो भी मुझे पढ़ना होता है या फिर याद करना होता है, इसलिए मुझे किसी भी चीज़ को रटना नहीं पड़ता है और वो मुझे हमेशा के लिए याद भी हो जाता है। मैं इस बात की श्योरिटी दे सकती हूँ कि अगर आप भी पढ़ते पढ़ते विजुअल मीनिंग को अपने बैक ऑफ द माइंड में अगर सोचेंगे तो आप भी किसी भी चीज़ को लंबे समय तक याद रख सकेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की हमारी स्टोरी की टाइटल है The Talking Cave, मतलब बोलने वाली गुफा। मतलब हमारी स्टोरी में जो भी गुफा है वो बात करने वाली होगी, इसलिए इसे बोला जाता है The Talking Cave, मतलब बोलने वाली गुफा। चलिए स्टार्ट करते हैं स्टोरी को। लॉन्ग अगो मतलब बहुत समय पहले। लॉन्ग का मतलब होता है बहुत, अगो का मतलब होता है पहले, बहुत समय पहले। देयर लिव्ड अ लायन, यहाँ पर एक शेर रहता था। लिव का मतलब होता है रहना। ही वॉज ओल्ड, वह बूढ़ा था। एंड और not very strong any more, मतलब वह मजबूत भी नहीं था। एनी मोर का मतलब होता है जरा भी, वह जरा भी मजबूत नहीं था। वंस, एक बार, he did not get any prey two days. He did not get, ये पास्ट इनडेफिनिट का टेंस का सेंटेंसेस है, इसलिए did not का यूज़ किया गया है। He did not get, get का मतलब होता है पाना, उसने नहीं पाया। क्या नहीं पाया? एनी प्रे, प्रे का मतलब होता है शिकार। वह दो दिन से अपना शिकार नहीं पाया, मतलब वो दो दिन से भूखा होगा। ये पी आर ई वाई वाला प्रे है, इस प्रे का मतलब होता है शिकार, और P R A Y pray का मतलब होता है पूजा करना या फिर प्रार्थना करना। He try to look for food, वह फूड खोजने की कोशिश कर रहा था, मतलब अपने लिए खाना खोजने की कोशिश कर रहा था। एवरीवेयर मतलब हर जगह, वह हर जगह अपने लिए खाना खोजने की कोशिश कर रहा था क्योंकि वह दो दिन से भूखा था। बट लेकिन कुड नॉट फाइंड एनीथिंग, उसे कुछ नहीं मिल रहा था। एनीथिंग का मतलब होता है कुछ नहीं, फाइंड का मतलब होता है मिलना, वो उसे कुछ नहीं मिल रहा था। Full stop. He became very weak. Become का सेकेंड फॉर्म बिकेम का यूज़ किया गया है क्योंकि ये पास्ट इनडेफिनिट का टेंस है, और वीक का मतलब होता है कमज़ोर होना। डब्ल्यू ई ए के वीक मतलब कमज़ोर होना, और डब्ल्यू डबल ई के उसका मतलब होता है सप्ताह के वीक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वन डे, एक दिन, while he was wandering, while मतलब होता है जब, ही वॉज वॉन्डरिंग, वॉन्डरिंग का मतलब होता है भटकना, वॉन्डरिंग का मतलब भटकना। जब वह भटक रहा था इन द जंगल होपलेसली, जंगल में होपलेसली मतलब बिना किसी आशा के, वो इस बात की आशा छोड़ चुका था कि अब उसे कुछ खाने को मिलेगा क्योंकि वह दो दिन से भूखा था और उसे मिल भी नहीं रहा था कुछ। इसीलिए यहाँ पे बोला जा रहा है one day while he was wandering in the jungle hopelessly, एक दिन जब वह जंगल में भटक रहा था बिना किसी आशा के कि उसे कुछ खाने को मिलेगा, comma he came across a cave.
वह एक केव के बगल से गुजरा। केव का मतलब होता है गुफा। केम अक्रॉस का मतलब होता है अचानक मिलना। अचानक से उसे एक गुफा मिली। ही थॉट, यहाँ पर थिंक का सेकंड फॉर्म थॉट का यूज किया गया है। ही थॉट मतलब वह सोचता है। ये पास्ट इंडेफिनिट का टेंस है, इसलिए यहाँ पे थिंक का सेकंड फॉर्म का यूज किया गया है। There must be some animal inside this cave, मतलब यहाँ पर जरूर, मस्ट का मतलब होता है जरूर, there must be some animals मतलब कुछ एनिमल होंगे इनसाइड दिस केव, इस केव के अंदर मतलब इस गुफा के अंदर। इनसाइड का मतलब होता है अंदर, केव का मतलब होता है गुफा। तो इस केव के अंदर वो सोचता है कि इस केव के अंदर जरूर कुछ एनिमल होंगे। Full stop. I will hide myself, मैं अपने आप को छुपा लेता हूँ। हाइड का मतलब होता है छुपाना, माई सेल्फ का मतलब होता है खुद को, ठीक है। I will hide myself मतलब मैं खुद को छुपा लेता हूँ बिहाइंड द बुशेस, बुशेस के पीछे। बुशेस का मतलब होता है झाड़ियाँ, बुशेस का मतलब क्या होता है? झाड़ियाँ। तो मतलब झाड़ियों के पीछे मैं खुद को छुपा लेता हूँ। बिहाइंड का मतलब होता है के पीछे, मतलब वो अपने आप को बुशेस के पीछे छुपाने की के लिए सोचता है। Full stop. When the occupant come out, occupant का मतलब ऑक्यूपाई के लिए यहाँ पे ऑक्यूपेंट का यूज किया गया है। ऑक्यूपाई का मतलब होता है रहने वाला, मतलब जब भी वह रहने वाला बाहर आएगा, कम्स आउट का मतलब होता है बाहर आना, जब भी वह रहने वाला बाहर आएगा, I will eat it, मैं उसे खा लूँगा। देखिए ये फ्यूचर इनडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है। I will eat it का मतलब मैं उसे खा लूँगा, फ्यूचर में खाऊंगा। ही हिड, हिड यहाँ पर हाइड का सेकेंड फॉर्म हिड का यूज किया है। He hid himself behind the bushes, वह अपने आप को बुशेस के पीछे मतलब झाड़ियों के पीछे छुपा लेता है। बिहाइंड का मतलब होता है के पीछे, बुशेस का मतलब होता है झाड़ियाँ, वह अपने आप को झाड़ियों के पीछे छुपा लेता है। ही वेटेड फॉर, वह इंतजार करता है, मेनी आवर्स, मतलब मेनी का मतलब होता है बहुत, आवर्स का मतलब होता है घंटा, वह बहुत घंटा इंतजार करता है। बट लेकिन नोबडी केम आउट, कोई भी बाहर नहीं आता है, of the cave, out of the cave, उस केव के बाहर कोई भी बाहर नहीं आता है बहुत घंटे तक। ही वॉज स्टर्विंग टेरिबली, मतलब स्टर्विंग का मतलब होता है भूख से तड़पना और टेरिबली का मतलब होता है बहुत ज़्यादा। स्टर्विंग का मतलब होता है भूख से तड़पना, टेरिबली का मतलब होता है बहुत ज़्यादा, मतलब वो बहुत ही ज़्यादा भूख से तड़प रहा था। एंड गॉट इरिटेटेड, और वह बहुत ही इरिटेट हो चुका था, परेशान हो चुका था, फ्रस्ट्रेट हो चुका था क्योंकि वह बहुत दिन से भूखा था। सडनली ही थॉट, अचानक से वह सोचता है, maybe the occupant is somewhere out in the jungle. अचानक से वह सोचता है कि शायद, मे बी का मतलब होता है शायद, द ऑक्यूपेंट मतलब जो रहने वाला है इस समवेयर आउट मतलब कहीं बाहर होगा, इन द जंगल, जंगल में बाहर होगा, उस केव में नहीं होगा, वो बाहर होगा, इसलिए वो अंदर से बाहर नहीं आ रहा है। I should wait, मुझे इंतजार करना चाहिए। शुड का मतलब मैंने आपको कल सिखाया था, शुड का मतलब होता है चाहिए के सेंस में यूज़ किया जाता है शुड का। I should wait मतलब मुझे इंतजार करना चाहिए। साइड द केव मतलब मुझे इंतजार करना चाहिए। इनसाइड द केव मुझे उस केव के अंदर मतलब गुफा के अंदर इंतजार करना चाहिए, नॉट आउटसाइड, ना कि बाहर इंतजार करना चाहिए। Looking around the cave, looking around का मतलब होता है देखना, वह चारों तरफ, केव के चारों तरफ देखता है। Comma the lion stealthily got inside, जो वो लायन था वो स्टील्थली का मतलब होता है चुपके से अंदर चला जाता है। गॉट इनसाइड का मतलब होता है अंदर चले जाना, वो उस केव के अंदर चला जाता है। थिंकिंग, वह सोचता है, now this is the good idea, अब ये नाउ का मतलब होता है अब, अब this is the good idea मतलब ये अच्छा विचार है, क्यों-, क्योंकि वो अंदर आ चुका है, ये वो सोच रहा है अंदर आकर उसने काफ़ी अच्छा किया है। I will pounce on the animal as soon as it enters the cave, वह सोचता है I will pounce, pounce का मतलब होता है टूट पड़ना, जिसे आप अटैक भी बोल सकते हैं, इसका सिनोनिम हो जाएगा अटैक, मतलब I will attack, आप अटैक का भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। I will pounce on the animal मतलब उस एनिमल के ऊपर मैं पाउंस कर दूंगा, उस जानवर के ऊपर मैं अटैक कर दूंगा। As soon as it enters the cave, जैसे ही वो इस कैव में आएगा मैं उसके ऊपर अटैक कर दूंगा। Again he waited for hours, फिर से उसने वेट किया मतलब इंतजार किया, फॉर आवर्स बहुत घंटे उसने इंतजार किया। But there was no one, लेकिन यहाँ पर कोई नहीं आया। He was losing his patience, patience का मतलब होता है धैर्य, लूजिंग का मतलब होता है खोना। अब वो अपना धैर्य खो, खो देता है क्योंकि उसे बहुत ज़ोर से भूख लगी हुई होती है, वो बहुत ही फ्रस्ट्रेट हो चुका होता है क्योंकि उसे भूख लगी हुई है। आफ्टर सम टाइम, कुछ समय के बाद, a fox came near the cave, एक लोमड़ी होती है वह आती है, नियर का मतलब होता है पास, एक फॉक्स जो है, एक लोम-, लोमड़ी जो है वह आती है केव के पास, मतलब गुफा के पास आती है। The cave belongs to her, ये जो गुफा है वो इस लोमड़ी से बिलोंग करता है। बिलोंग का मतलब होता है संबंध रखना, इस लोमड़ी से संबंध रखता है। हर यहाँ पे लोमड़ी के लिए यूज़ किया गया है। The fox was very smart, वो जो फॉक्स थी वो बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट थी, बहुत ही ज़्यादा क्लेवर थी, चालाक थी। She was living in that cave for a very long time, वह उस केव में बहुत ही लॉन्ग टाइम से रह रही थी। लिविंग का मतलब होता है रहना, दैट केव मतलब उस केव में, फॉर अ लॉन्ग टाइम मतलब बहुत समय पहले से उस केव में रह रही थी।
And was familiar with the surrounding of the cave, और वह उस सराउंडिंग से, उस वातावरण से काफ़ी परिचित हो चुकी थी। फेमिलियर का मतलब होता है परिचित होना। वह अपने केव से, केव के वातावरण से काफ़ी परिचित हो चुकी थी। कहने का मतलब यह है कि वहाँ पर कोई भी आता या जाता था तो उसे पता चल जाता था कि यहाँ पर कोई आया था या फिर गया था। शी फेल्ट that, उसने ऐसा महसूस किया। फील का सेकेंड फॉर्म फेल्ट का यूज़ किया गया है। शी फेल्ट that, उसे ऐसा महसूस हुआ कि समथिंग वॉज डेफिनेटली रॉन्ग, या डेफिनेटली का मतलब होता है ज़रूर, यहाँ पर कुछ ज़रूर रॉन्ग मतलब गलत हुआ है, यहाँ पे ज़रूर कुछ गलत हुआ है, ऐसा वह फेल्ट कहती है, करती है, महसूस करती है, क्योंकि उस सराउंडिंग से काफ़ी फेमिलियर थी। She was walking very slowly, वह काफ़ी धीरे, वॉकिंग का मतलब होता है चलना, धीरे धीरे आगे चलते हुए आगे बढ़ती है। स्लोली का मतलब होता है धीरे धीरे, वह धीरे धीरे चलते हुए आगे बढ़ती है। Silently towards the cave, cave की तरफ मतलब अपनी गुफा की तरफ, टुवर्ड का मतलब होता है की तरफ, वह अपनी गुफा की तरफ साइलेंटली मतलब धीरे से शांति से आगे बढ़ती है, ताकि अगर कोई हो भी तो उसे पहचाने ना। सडनली, सडनली का मतलब होता है अचानक से। सी नोटिस्ड, उसने ऐसा नोटिस किया, उसने ऐसा देखा, the pug marks of the lion going toward the cave. Pug marks का मतलब होता है पंजों के निशान। पग मार्क्स मीन्स पंजों के निशान, इसके लायन के, लायन के पंजों के निशान वॉज गोइंग टुवर्ड्स, टुवर्ड्स का मतलब होता है की ओर जा रहा था, गोइंग का मतलब होता है जाना, किस ओर जा रहा था, द केव मतलब उसके गुफा की ओर जा रहा था, एक शेर के पंजों के निशान। एंड थॉट, और ऐसा सोचती है, थिंक का सेकंड फॉर्म थॉट का यूज किया गया है, और ऐसा सोचती है, looks like a lion was entered my cave, ऐसा सोचती है कि ऐसा लग रहा है, उसे ऐसा लगता है, लुक्स का मतलब होता है लगना या फिर प्रतीत होना, लाइक अ मतलब ऐसा उसे लग रहा है एक लायन जो है वह इंटर्ड किया है मतलब अंदर गया है, माई केव उसके केव, उसके गुफा के अंदर एक लायन अंदर गया है, ऐसा वह सोचती है, क्योंकि उसे क्या दिखता है, उसे पग मार्क्स दिख जाता है ऑफ लायन का। How do I make sure he is still inside, आगे वो लोमड़ी सोचती है मैं कैसे श्योर करूं, मैं, मैं मतलब मैं कैसे इस बात की श्योरिटी लेकर आऊं कि वो जो शेर है, वो जो लायन है, स्टिल मतलब अभी भी, अभी भी अंदर ही है, इनसाइड का मतलब होता है अंदर, अभी भी वो स्टिल अंदर ही है, मैं इस बात की कैसे श्योरिटी लेकर आऊं। Fox used her presence of mind, वो जो लोमड़ी थी यूज्ड करती है मतलब इस्तेमाल करती है, किसके इस्तेमाल करती है, हर प्रेजेंस ऑफ माइंड, अपने माइंड को, अपनी चालाकी को इस्तेमाल करती है। सी प्लेड अ ट्रिक, एक वह चाल चलती है, प्लेड अ ट्रिक का मतलब होता है चाल चलना, वह एक चाल चलती है, क्या चाल चलती है चलिए देखते हैं।
She stood at some distance from the cave. Stand का सेकेंड फॉर्म स्टूड का यूज़ किया गया है यहाँ पर। तो she stood at some distance, वह स्टैंड मतलब खड़ी हो जाती है एट सम डिस्टेंस, थोड़ी दूरी में, डिस्टेंस का मतलब होता है दूरी में, वह खड़ी हो जाती है थोड़ी दूरी में फ्रॉम the cave. कहाँ? केव से थोड़ी दूरी में जाकर खड़ी हो जाती है। Save herself in case of sudden attack and shouted. कहने का मतलब ये है वह दूरी में क्यों जाकर खड़ी हो जाती है? टू सेव हर सेल्फ, अपने आप को बचाने के लिए। इस केस में in case of sudden attack, sudden, suddenly का मतलब मैंने अभी आपको बताया अचानक से, उसी का सडन का यूज़ किया गया है। सडन अटैक से, अटैक से बचाने के लिए वह काफ़ी दूर जाकर खड़ी हो जाती है एंड शाउटेड, और चिल्लाती है। क्या चिल्लाती है? हेलो केव, अपने वो गुफा को आवाज़ देती है, hello cave, I, I have come back, मैं वापस आ गई हूँ। हेलो केव, मैं वापस आ गई हूँ, ऐसा वो अपने केव को बोलती है, अपनी गुफा को बोलती है। Why are you so silent today, आज तुम इतनी चुप क्यों हो? ऐसा वो किससे बोल रही है? वो अपनी गुफा को बोल रही है जहाँ वो रहती थी। क्या बोल रही है? Why are you so silent, silent का मतलब होता है चुप होना। तुम आज इतनी चुप क्यों हो? My dear cave, मेरी प्यारी गुफा, आज तुम इतनी चुप क्यों हो? मे आई कम इन, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? एंड ऑक्यूपाई माई रेसिडेंस, और मैं जहाँ पर रहती हूँ वहाँ पे मैं रह सकती हूँ। ऑन गेटिंग नो आंसर, कोई भी जवाब न मिलने पे, सी अगेन शाउटेड, वह फिर से चिल्लाकर बोलती है। क्या बोलती है? Are you angry with me, क्या तुम मुझसे गुस्सा हो? डियर कैव, मेरी प्यारी गुफा, क्या तुम मुझसे गुस्सा हो? If you do not see, if you do not welcome me, अगर तुम मेरा welcome नहीं करोगी इन द यूजुअल मैनर, जैसा कि तुम हमेशा करती हो। यूजुअल का मतलब होता है हमेशा, मैनर का मतलब होता है तरीके। हमेशा जिस तरीके से अगर तुम मेरा welcome करती हो, अगर तुमने वैसा नहीं किया, I will go to some other cave, मैं चली जाऊंगी। गो का मतलब होता है चले जाना, सम अदर केव मतलब, केव का मतलब होता है गुफा, मैं किसी और गुफा में चली जाऊंगी अगर तुमने हमेशा की तरह मेरा welcome नहीं किया। I will never come back, मैं फिर कभी वापस नहीं आऊँगी, टू you, तुम्हारे पास, अगेन मतलब फिर से, I will never come back to you again मतलब मैं तुम्हारे पास कभी वापस नहीं आऊँगी फिर से। हियरिंग this मतलब ऐसा सुनकर, हियर का मतलब होता है सुनना, ऐसा सुनकर द लायन थॉट, थिंक का सेकंड फॉर्म थॉट का यूज किया गया है। लायन सोचता है, अह cave I am hiding in must definitely be talking cave. शेर जो है वो बोलता है, अह द कैव, ये जो कैव है जिसमें वो है, I am inside मतलब जिस कैव के अंदर वो है, must definitely be a talking cave, जरूर ये कैव बात करने वाला कैव है, मतलब ये जो गुफा है ये बात करता है लोमड़ी से। The cave is keeping quiet, ये जो केव है, ये जो गुफा है वह कीपिंग क्वाइट है। क्वाइट का मतलब होता है शांत रहना, कीप का मतलब होता है रहना, क्वाइट का मतलब शांत, कीप का मतलब रहना। जरूर ये केव शांत इसलिए है because, क्योंकि Of my presence inside, क्योंकि वह अंदर है, वह शेर वो अंदर है, इसलिए ये केव नहीं बोल रहा है उस शेर को देखकर। The cave does not answer, अगर केव आंसर नहीं देता है, if the cave does not answer, if the cave does not answer का मतलब होता है अगर ये केव है ये आंसर नहीं करता है, द फॉक्स क्वेश्चन, फॉक्स के उस क्वेश्चन का, फॉक्स अपोस्ट्रोफी एस का मतलब होता है फॉक्स के क्वेश्चन का, फॉक्स विल गो अवे, वो जो लोमड़ी है वह चली जाएगी, गो अवे का मतलब होता है चले जाना। Thinking that he was very wise, यह सोचते हुए कि वह बहुत ही चालाक है। द लायन आंसर्ड, लायन अपने आप को बहुत चालाक समझता है और आंसर देते हुए कहता है इन द रेयरिंग नॉइस में, मतलब दहाड़ते हुए आवाज़ में वह आंसर देते हुए कहता है on behalf of the cave, मतलब केव की ओर से वह लायन अपने दहाड़ते हुए आवाज़ में आंसर देते हुए कहता है I have not forgotten my practice of talking to you when you come, मतलब मैं ये नहीं फॉरगेट, फॉरगेट का मतलब होता है भूलना, मैं ये नहीं भूला हूँ, क्या नहीं भूला हूँ, माई प्रैक्टिस, प्रैक्टिस का मतलब होता है आदत, ऑफ टॉकिंग, बात करने की आदत को मैं नहीं भूला हूँ, टू you, तुमसे, मतलब लायन ये बात बोल रहा है केव के बिहाफ में लोमड़ी को। व्हेन यू कम बैक, मतलब जब भी तुम वापस आते हो मैं तुमसे जो बात करता हूँ मैं उस बात को करना नहीं भूला हूँ। माय डियर फॉक्स, ऐसा वह लायन बोलता है केव के बिहाफ में फॉक्स को। I slept so I could not hear your voice, मैं सो गया था, स्लीप का सेकेंड फॉर्म स्लेप्ट का यूज़ किया गया है, मैं सो गया था, सो इसलिए I could not hear your noise, मैंने तुम्हारी आवाज़ को नहीं सुना क्योंकि मैं सो गया था। प्लीज़ कम इन, कृपया करके अंदर आ जाओ, कम इन का मतलब होता है अंदर आ जाओ। And now the clever fox was, अब जो है वो जो क्लेवर फॉक्स चालाक लोमड़ी जो थी एब्सोल्युटली श्योर हो गई थी, एब्सोल्युटली का मतलब होता है बिल्कुल श्योर हो गई थी, that a wicked lion was hiding in her cave. Wicked का मतलब होता है बहुत ही धूर्त, धूर्त बेवकूफ़ लायन जो है वह हाइडिंग मतलब छुपा हुआ है इन हर केव, उसके गुफा में। She ran away in a flash, वह रेन अवे का मतलब होता है भाग जाना, इन अ फ्लैश का मतलब होता है पलक झपकते ही, वह जब जैसे ही वह आवाज़ सुनती है लायन की वह पलक झ-, झपकते ही वहाँ से भाग जाती है। She was happy with her trick, वह अपने ट्रिक से, वह अपनी चाल को चलकर काफ़ी खुश थी। शी हैड प्लेड, जो उसने चला था उस चाल को चलकर वह काफ़ी खुश थी। While running she laugh and to herself, जब वह दौड़ती है वह काफ़ी हँसते हुए दौड़ती है। Only a fool would believe that a cave can talk, वह ऐसा सोचती है, फूल मतलब बेवकूफ़, ऐसा बिलीव कर सकता है कि केव जो है वो भी बात करता है। वो ऐसा सोचती है कि सिर्फ एक फूल बेवकूफ़ इंसान ही बेवकूफ़ इंसान ही ऐसा सोच सकता है कि एक गुफा जो है वो भी किसी से बात कर सकता है। तो देखा आप लोगों ने, मेरा मेन पर्पस आप लोगों को सिर्फ स्टोरी सिखाना नहीं है, बल्कि आप लोगों को daily use sentences plus vocabulary को भी सिखाना है। आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, और आप लोगों के लाइक he हम लोगों को मोटिवेट करता है ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। तो अगर आप लोग इस तरह के वीडियो को और पसंद करते हैं तो कमेंट में ज़रूर रिप्लाई करें, ताकि मैं बीच-बीच में ऐसे स्टोरीज़ वाली वीडियो लाती रहूँगी। और हमारे इस PRi English Classes को ज़रूर सब्सक्राइब करें, PRi English Classes को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए कीप लर्निंग।